दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel super fast English academy में। मैं आज आपको टेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस किस तरह से एग्जाम में पूछे जाते हैं उनको मैं बताऊंगा। आज मैं आपको टेंस सिखाऊंगा नहीं, सिर्फ उस तरीके को बताऊंगा जिस तरीके से अगर आपको टेंस नहीं भी आते हैं तो आप शॉर्ट टाइम के अंदर सिर्फ इसको रिवाइज कीजिए। किस तरह से, सिर्फ दो चीज़ बोलूँगा मैं और उससे रिलेटेड आपको सिर्फ वही ध्यान रखना होगा। आप आराम से एग्जाम में बस चले जाइए इसे देख करके और अच्छा रिजल्ट ही होगा। आपको टेंस अगर नहीं आते तो कोई बात नहीं है, सीखना कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आप इसको देख लेते हैं तो ये डेफिनेटली आपकी हेल्प करेंगे। अच्छा देखो, सबसे ज़्यादा जो मैंने एनालाइज किया हुआ है एग्जाम्स पेपर जितने मैंने देख रखे हैं उनमें ये देखा गया है कि सबसे ज़्यादा जो पूछे जाने वाले जो टेंस होते हैं वो एक तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होता है, दूसरा पास्ट इंडेफिनिट, तीसरा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है ना, और फोर्थ होता है पास्ट परफेक्ट टेंस और इसे हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस भी होता है। तो देखो ये तीन चार पांच टेंस होते हैं, इन पर आपको अच्छी तरह से कमांड बना के रखनी है। एक्चुअली में देखो सबसे इन सबसे भी ज़्यादा इन दोनों को पूछा जाता है। इनको पूछने का एक रीज़न होता है, बाकी जितने भी टेंसेस होते हैं ना, अगर आपको नहीं पता है टेंसेस के बारे में तो कोई बात नहीं है, मैं आज आपको अच्छी तरह से समझा दूंगा कि देखो ये जो टेंस होते हैं इनको पूछा इसलिए जाता है क्योंकि ये सिंपल अलग तरीके से बनती है दोनों के, नेगेटिव इंटेरोगेटिव अलग तरीके से बनते हैं, बट इनके अंदर क्या होता है, इनको छोड़ करके बाकी जितने भी टेंस होते हैं उस सब में क्या होता है कि सब्जेक्ट जो भी होगा उसके अकॉर्डिंग एक क्लियरली उसकी वर्ब होती है कि जैसे आई के साथ एम लगेगा, आई के साथ हैव लगेगा, तो ये क्या होता है सबको पता होता है। बट क्या होता है ये जो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होता है, पास्ट इंडेफिनिट होता है, उसमें सिंपल एक अलग तरीके से बनता है तो, और जो नेगेटिव इंटेरोगेटिव होता है वो अलग तरीके से बनता है, तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हो जाते हैं। कुछ नहीं करना, सिर्फ आप वीडियो देखते रहिए, समझा मैं दूंगा, सिर्फ आप ध्यान से देख लीजिए। अच्छा देखिए, चलो सबसे पहले चलते हैं। आपको इसमें दो चीज़ ध्यान रखनी होंगी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा। देखो अगर कोई भी सेंटेंस उसमें डेली लिख रहा है, है ना, या फिर या फिर यूनिवर्सल कोई भी ट्रुथ आ रहा है जो आपको लगता है कि यार ये तो वास्तव में हमारा डेली रूटीन है, है ना, ये तो सही बात है, तो जहां पर भी आपके माइंड में सही बात ऐसे लग जाए कि ये तो यार सही बात है, जैसे मोहित जो है सत्य बोलता है, तो ये ऐसा नहीं लग रहा है कि यूनिवर्सल ट्रुथ है, ऐसा होना भी चाहिए। तो अगर डेली ऑलरेडी यूनिवर्सिटी अगर यूनिवर्सल ट्रुथ इस तरह से अगर कोई वर्ड आपको दिख रहा है सेंटेंस में, तो आप पक्का समझ जाना कि वो प्रेजेंट इंडेफिनिट का ही टेंस होगा। अच्छा, इसके अंदर सिर्फ आपको दो चीज याद रखनी होंगी कि यदि आपको जो एग्जाम्पल दे रखा हुआ क्वेश्चन पेपर में, उसमें ये देख लेना कि स्टार्टिंग में यदि आप इनको याद रख लो कि he she it name, he she it name या फिर सिंगुलर कोई भी नाउन आ रहा है, सिंगुलर नाउन का मतलब होता है जो एक होता है उसे सिंगुलर नाउन होता है, और जो यदि एक से ज़्यादा हो जाता है वन प्लस, तो इसको बोल देते हैं प्लूरल। तो हमको सिर्फ कुछ नहीं करना यार, एक बात है देखो ये तो दोनों याद हो जाएंगे, ये तो लड़के के लिए, ये लड़की के लिए। देखो ही इसमें आ रहा है तो देखो ही इसमें भी आ रहा है, तो ये हो जाएगा ही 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 तो he she it name, he she it name यदि आए तो आपको हमेशा याद रखना है जो वर्ब आएगी वो एस वाली आएगी। सिर्फ ये याद रखो कि ही she it name यदि आए, सिंगुलर नाउन यदि आ रहा है स्टार्टिंग में, तो आपको क्या देखना है, एस वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। सिर्फ इतना याद रखें। अब देखो यार इसमें भी एस आ रहा है, एस वाला ऑप्शन हो गया, इसमें भी एस आ रहा है, तो देखो जहां भी आपको एस दिखे या फिर ई एस दिखे तो पीछे तो एस ही आ रही है ना, तो जिसमें भी एस का ऑप्शन दिख जाए आपको, समझ लो ही she it name के साथ एस वाला ऑप्शन ही आएगा, बस इतना याद रखो। अब देखो डज में भी एस आ रही है लास्ट में, तो लास्ट में अगर एस आएगा मतलब ही she it name आएगा, तो मतलब एस वाला ऑप्शन आपको क्लिक करना है। बस यार इतना तो याद आप रख सकते हो ना। एग्जाम अगर कुछ अगर ये समझ में नहीं भी आते हैं तो कोई बात नहीं, सिर्फ इस पर थोड़ा सा कमांड बना के रखिए। दूसरी बात, अगर एक तरह से और भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि स्टार्टिंग में वो हु दे देता है, ये डब्ल्यू एच वर्ड है, तो अगर हु मिल रहा है ना तो उसमें भी आपको एस वाला ऑप्शन ही क्लिक करना होगा। सिर्फ अब बात हमारी सिर्फ इतनी हो गई है कि ही सी it name आए या फिर सिंगुलर नाउन आए तो एस वाले ऑप्शन को हमको क्लिक करना है। Is that clear? चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। मोहित, मोहित एक है ना यहाँ पर, तो इसमें एस वाला ऑप्शन आएगा। एस वाला कौन सा है? स्पीक्स, इसमें एस आ रही है ना, तो बस अगर नहीं आता तो आप इस तरीके से आप इसको सही तरीके से कर सकते हैं कि मोहित स्पीक्स the truth, यानी मोहित जो है सत्य बोलता है। अब यार ये ऐसा नहीं लग रहा है कि यूनिवर्सल, यूनिवर्सल ट्रुथ तो खैर नहीं है, बट ऐसा लग रहा है कि यार सही बात है ये। और जहां पर भी आपको ऐसा लगने लग जाए कि ये तो सही बात है, तो पक्का वहां पर समझ लेना कि प्रेजेंट इंडेफिनिट ही आएगा। आप एक तरह से एग्जाम के लिए कुछ समय के लिए आप ऐसा सोच लीजिए जब तक आपका एग्जाम नहीं हो रहा है। अच्छा और देखिए नेक्स्ट देखो, द ताजमहल। अब ताजमहल क्या है? सिंगुलर है, प्लूरल नहीं है कि एक ताजमहल आगरा में है तो एक ताजमहल आपके घर में बन रहा हो <laughs> ऐसा तो नहीं होगा ना। तो एक है मतलब एस वाला आएगा, तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा एस वाला लुक्स। चलिए नेक्स्ट, ये इस तरह से ऑलरेडी एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैं आपको अभी लास्ट में जब आपको एक्सरसाइज कराऊंगा तो आपको दिखाऊंगा। देखो वो ऑलरेडी मैंने एग्जाम पेपर से ही ले रखे हैं। आप कोई भी एग्जाम देने जाना तो उसमें किस तरह से क्वेश्चन आएंगे वो आप खुद देख लीजिए। अगर आप इसको याद रखेंगे तो आप आराम से एग्जाम क्वालिफाई कर पाएंगे, अगर टेंस से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो। नेक्स्ट देखिए, स्टार्टिंग में यदि आई बी you दे, है ना, या फिर नेम्स आए, एक से ज़्यादा नाम आ जाए, या फिर प्लूरल नाउन आए, मतलब एक से ज़्यादा, तो ये सब एक से ज़्यादा होता है। आई होने को तो एक होता है, बट एक्चुअल में प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंतर्गत आई के साथ आने वाली वर्ब प्लूरल होती है, तो इसलिए मैं इन सबको एक साथ बोल देता हूँ कि आई बी you दे या फिर नेम्स या फिर प्लूरल यदि नाउन आता है शुरुआत में, ये शब्द इनको याद रखो बस। अगर ये आए तो पक्का समझ लेना उसमें जो वर्ब आएगी वो फर्स्ट फॉर्म होगी, यानी बिना एस वाली होगी। कौन सी?
बिना एस वाली, राइट ना। ऊपर में तो एस आएगा बट नीचे वाले ये अगर स्टार्टिंग में आ रहे हैं तो इनमें एस वाला ऑप्शन नहीं होगा। क्लियर है ना। अब देखो इसमें भी एस नहीं आ रहा, इसलिए डू आ सकता है इनके साथ। फर्स्ट फॉर्म होती है उसमें एस आती नहीं, तो बिना एस वाला option I B you they के लिए आपको सिलेक्ट करना होगा। Is that clear? अब देखो यहाँ पर लिख रहा है these boys, इसका मतलब है ये लड़के, मतलब एक से ज्यादा हैं, एक से ज्यादा है ना, तो जहां पर भी एक से ज्यादा जब होता है तो उसे प्लूरल नाउन बोलते हैं। तो वहां पर क्या होता है कि बिना एस वाला आएगा, बिना एस वाला आएगा ना। अब देखो बिना एस वाला इनमें कौन सा है, इसमें देखो प्ले दे रखा है, आईएनजी से कोई मतलब नहीं होता है, ये सब बेकार की चीजें होती हैं, ठीक है। एस वाला आएगा नहीं, मतलब प्ले हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए I dash you, अब इसके में तो सबको पता होगा कि I love you होता है, तो आई के साथ क्या होगा, बिना एस वाला आएगा, मतलब लव। इस एग्जाम्पल को लिखने का मेरा सिर्फ उद्देश्य ये है कि आप सबको पता है कि यार आई के साथ लव you बोलते हैं ना, तो लव में कभी ऐसे तो नहीं बोलते कि I love you, मैं तुमसे प्यार करता हूँ I love you, ऐसा तो नहीं बोलते, बट I love you बोलते हैं। तो इसका मतलब है हमको ये सबको जनरली याद होता है ये एग्जाम्पल। तो इससे हमें क्या समझने को मिलेगा कि यार आई मतलब ये वाला, जब आई के साथ हम लव बोलते हैं इसका मतलब उसमें एस नहीं आता, तो इसका मतलब है कि आई बी you they names या प्लूरल नेम्स के साथ भी एस वाला ऑप्शन नहीं आएगा। तो इसलिए देखो ये एस वाला है, ये I N G वाला है, तो क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट अगर कोई भी टेंस हो उसके नाम में यदि इंडेफिनिट वर्ड आ जाए, मतलब समझ लेना उसमें I N G तो आएगी नहीं। मैंने बताया था आई बी you they names वाले में बिना एस वाला ऑप्शन आता है, तो देखो बिना, बिना एस वाला कौन सा है इसमें, do, right ना, डन, ये तो थर्ड फॉर्म है, उसमें मैंने बताया था या तो फर्स्ट फॉर्म आती है या फिर बिना एस वाला, तो ये तो थर्ड फॉर्म है, ये आएगा ही नहीं। ये देखो एस वाला है, ये आएगा ही नहीं, सिर्फ फर्स्ट फॉर्म वाला आएगा, वो भी बिना एस वाला, तो हमारा ये I N G आता ही नहीं इंडेफिनिट में, तो इसमें क्या हो जाएगा, do. Clear है? थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे तो डेफिनेटली आ जाएगा, कोई बड़ा इशू नहीं होता है। नेक्स्ट देखिए why dash you dash cricket daily. अब इसमें क्या आ रहा है, देखो डेली वर्ड आ गया, इसका मतलब तो ये आ रही है कि स्टार्टिंग वाला है, क्योंकि डेली मतलब रोजाना, तो राइट ना। अब यहाँ पर आप देखो कि यू के साथ मैंने क्या बोला था कि बिना एस वाला ऑप्शन आएगा यू के साथ, राइट ना। अब इनमें ये देखो आप बिना एस वाला कौन सा है, तो देखो बिना एस वाला यही है, इसका मतलब हमारा ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब इसको देखो, देखो इसमें एस आ रही है, इसमें नहीं आ रही, अच्छी बात है, बट यहाँ पर तो आ रही है ना, मतलब ये नहीं हो सकता। इसमें देखो इसमें एस वाला ऑप्शन आ रहा है, तो ये नहीं हो सकता, एन ए इसका तो कोई मतलब ही नहीं है, तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, दो। क्लियर है?
ट्राई करेंगे तो डेफिनेटली आप कर पाएंगे इसको। अच्छा देखो मैंने बोला था, अभी अभी बताया था कि हु वाले ऑप्शन के अंतर्गत एस वाला ऑप्शन सर्वमान्य होता है। तो देखो यहाँ पर एस वाला लेंगे हु के साथ, अभी बताया था ना पीछे, तो देखो एस वाला ऑप्शन हमारा ये है, ये नहीं हो सकते। Is that clear? Next देखो ऑलवेज वर्ड आ गया, ऑलवेज जहां पर भी वर्ड आए, ऑलवेज, डेली, राइट ना, तो ऑलवेज, ऑलरेडी तो नहीं बोल सकता, ऑलवेज होता है वो वर्ड। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एस वाला ऑप्शन आएगा। क्यों? क्योंकि ही सी it name के साथ एस वाला आता है, तो एस वाला इसमें देखो एस वाला है टॉक्स, टॉक ये नहीं हो सकता, I N G आता ही नहीं है इंडेफिनिट में, ये होता ही नहीं है, तो ये हो जाएगा he talks nonsense. Is that clear? पांचवा देखो, अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लेंगे तो आराम से हो जाएगा। जब भी कभी स्टार्टिंग में यदि वेनेवर आए या फिर इफ आ जाए तो वो प्रेजेंट में बनता है। तो अब देखो ही के साथ कैसा आता है, ही सी it name के साथ एस वाला आता है, तो मतलब ये हो जाएगा गेट्स, राइट ना, गेट होगा ही नहीं, गेटिंग I N G वाला आता ही नहीं है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, तो ये हो जाएगा एस वाला ऑप्शन। नेक्स्ट देखो, what do you they eat in the morning. अब आपको इस तरह से एग्जाम्पल देखो ये पूछा जाता है इस तरह से, अभी एफसीआई में, राजस्थान एफसीआई में इसी तरह का एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो वही मैंने डिजाइन करके लिखा हुआ है। जैसे what do, what do they eat in the morning, यानी वो मॉर्निंग में क्या खाते हैं। अब यार एक बात सोचो, जहां पर मैंने आपको बताया था कि जहां पर भी do does आ जाए, क्या आ जाए, डू या फिर डज आ जाए, तो वो कौन सा टेंस होता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट होता है ना, तो ये हो जाएगा प्रेजेंट, ये देखो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। क्लियर है ना? अभी यही दिखाया है, सिर्फ समझ लो, अगर do does आ जाए मतलब वो जो टेंस होता है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होता है। क्लियर है ना? इसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। अच्छा चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो एग्जाम्पल, नेक्स्ट है सेवेंथ, हू नोज you. मैंने बताया था कि अगर हु के साथ, अभी ऊपर वाला एग्जाम्पल बताया था, देखो ये वाला कि यार हु के साथ कौन सा आता है, एस वाला ऑप्शन आता है। तो एस वाला हम कौन से टेंस में बात कर रहे थे, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में। तो यार नीचे भी तो देखो हु के साथ आने वाली वर्ब में एस लग रही है, इसका मतलब ये हुआ कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की बात कर रहा है, तो ये ऑप्शन हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी। तो दोस्तों इस तरह से आप आराम से इनको कर पाएंगे। इनके चार पांच जो भी टेंसों से आते हैं मैं उनकी आपको प्रैक्टिस करा दूंगा, और आप सिर्फ एग्जाम से कुछ दिन ही पहले इनको एक बार देख लीजिए, तो डेफिनेटली ये डैम श्योर आपकी मदद करेंगे। और रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं वो भी मैं आपको इंक्लूड अभी बता देता हूँ, बट इनकी आप तैयारी ज़रूर करके जाना, आप जो भी कोई एग्जाम देने जा रहे हो। Thank you so much, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपने जो मदद किया उसके लिए रियली मैं आपकी सराहना करता हूँ।
और अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करिए और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि उनको इस चीज़ की ज़रूरत है। क्योंकि सब लोग पढ़े लिखे होशियार तो नहीं होते ना, जिनको अगर नहीं आता है तो उनकी आप मदद करिए, जिस तरह से मैं आपकी मदद कर रहा हूँ। Thank you so much मुझे सपोर्ट करने के लिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।